सुर्खियों में।
नमस्कार, हमारे खास कार्यक्रम सुर्खियों में आपका स्वागत है। मैं हूँ आपके साथ दीपा सिंह। भारत एक दिसंबर से शक्तिशाली समूह जी-20 का अध्यक्ष बन गया है। हाल ही में इंडोनेशिया के बाली में सत्रहवें जी-20 शिखर सम्मेलन के दौरान भारत को जी-20 की अध्यक्षता सौंपी गई। गौरतलब है कि जी-20 ग्रुप का गठन सन 1999 के दशक के अंत के वित्तीय संकट की पृष्ठभूमि में किया गया था। इसका उद्देश्य मध्यम आय वाले देशों को शामिल कर वैश्विक स्थिरता को सुरक्षित करना है। जी-20 देशों में दुनिया की 60 फीसदी आबादी, वैश्विक जीडीपी का पिचासी प्रतिशत और वैश्विक व्यापार का पिछहत्तर फीसदी शामिल है। जी-20 ग्रुप में अर्जेंटीना, ऑस्ट्रेलिया, ब्राजील, कनाडा, चीन, European Union, France, Germany, Bharat, Indonesia, Italy, Japan, Mexico, रूस, सऊदी अरब, दक्षिण अफ्रीका, कोरिया, तुर्की, यूनाइटेड किंगडम और संयुक्त राज्य अमेरिका शामिल हैं। जी-20 सम्मेलन में स्पेन को स्थायी अतिथि के रूप में आमंत्रित किया जाता है। इस विषय पर बात करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं खास मेहमान माखन लाल चतुर्वेदी, राष्ट्रीय जनसंचार और पत्रकारिता विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर के जी सुरेश। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका कार्यक्रम में।
जी धन्यवाद।
तो चलिए कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं। सर, पहला सवाल मेरा आपसे ये है कि वाकई हम सब के लिए एक बहुत बड़ी उपलब्धि है, बहुत बड़ा अवसर है, आपके क्या विचार हैं इस पर?
नहीं, इसमें कहीं कोई दो राय नहीं कि एक तरह से जो वैश्विक स्तर पर भारत के नेतृत्व का एक मान्यता प्राप्त करना है। पूरे विश्व में आ, भारत एक इमर्जिंग इकोनॉमी है, फास्टेस्ट ग्रोइंग इकोनॉमी है।
जी।
भारत हर क्षेत्र में आज, चाहे वो साइंस के क्षेत्र में हो, प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में हो, मैन्युफैक्चरिंग के क्षेत्र में हो, भारत की भूमिका पूरे विश्व में जो है, विश्व व्यापार के क्षेत्र में हो, बढ़ती जा रही है।
जी।
और भारत की ओर आज पूरा विश्व देख रहा है नेतृत्व के लिए, क्योंकि भारत ने कई समाधान ढूंढे हैं वैश्विक समस्याओं के लिए।
जी। बिल्कुल।
भारत की एक वैश्विक परंपरा रही है और भारत का अभी इस वक्त जो नेतृत्व है वो सुदृढ़ है, मजबूत है,
हम्म। हम्म।
महत्वपूर्ण फैसले लेने की क्षमता उसने दिखाई है। और विशेषकर जो दो विषय जिसको लेकर जी ट्वेंटी में हमेशा चिंता रही है, एक फिनांस, रिसेशन, विश्व वैश्विक स्तर पर रिसेशन या मंदी, इससे कैसे बचा जाए, वैश्विक स्तर पर वित्तीय या आर्थिक स्थिरता बनाए कैसे रखें।
हम्म। जी। हम्म।
भारत ने कई बार यह स्थापित किया है, दिखाया है कि कठिन परिस्थितियों में भी, कोविड जैसे कठिन परिस्थितियों में भी उसने अपने आर्थिक ढांचे को बनाए रखा।
और दूसरा पर्यावरण। पर्यावरण में भी भारत ने, चाहे वो सौर ऊर्जा का उपयोग है, पवन ऊर्जा का उपयोग है, भारत ने पूरे दुनिया को, वो दुनिया के सामने एक मिसाल के रूप में खड़े हुए। तो मैं समझता हूँ कि पूरा विश्व ने इस बात को जो है मान्यता दी और कहीं ना कहीं ये उसी का एक रिकग्निशन आप कह सकते हैं कि भारत को ये महत्वपूर्ण भूमिका आज मिली है।
सर तो क्या हम ये कह सकते हैं कि जी ट्वेंटी की अध्यक्षता मिलना भारत को ये दर्शाता है कि वैश्विक ताकतों के बीच भारत विश्व नेता बनकर उभरा है?
जी, इसमें कहीं कोई दो राय नहीं है। देखिए, कितने आज वैश्विक स्तर पर नेताओं के अंदर वो दम है जो ये रूस के राष्ट्रपति को ये खुले मंच पे बोल सके कि ये युद्ध का युग नहीं है।
हम्म। बिल्कुल।
ये प्रधानमंत्री मोदी जी ने जो है व्लादिमीर पुतिन को ये बताया, जबकि रूस और भारत का परंपरागत रिश्ता है।
हम्म।
जो वैश्विक नेतृत्व कर सकते हैं वही पक्षपात से ऊपर उठकर कि भले रूस हमारा मित्र क्यों ना हो और हमने आजमाया हुआ मित्र है, लेकिन अगर रूस की ओर से भी गलती होती है तो हम उस पर पर्दा नहीं डालेंगे, हम स्पष्टवादिता के साथ बोलेंगे।
जी। हम्म। हम्म। जी।
ये भारत का जो है परिपक्वता, भारत का नेतृत्व का जो साहस है उसको दर्शाती है।
जी।
और कहीं ना कहीं ये भी एक कारण रहा है कि आज चीन जैसे मुल्कों को भी जहाँ आवश्यकता पड़े वहाँ जवाब दे सके।
हम्म।
किसी भी बात को कितने ताकतवर मुल्क क्यों ना हो, हमारे राष्ट्रहित में, पूरे वैश्विक हित में हम एक स्टैंड ले सकते हैं।
हम्म। हम्म।
और आज से नहीं, डब्ल्यूटीओ के समय से लेकर
जी।
गुटनिरपेक्ष देशों के जब नॉन अलाइंड मूवमेंट हुआ करता था तब से लेकर भारत ने एक नेतृत्व प्रदान किया है।
जी।
लेकिन अब समय के साथ भारत एक आर्थिक शक्ति में भी उभरा है, तो भारत की आवाज और बुलंद है और इसको सुना जाता है।
जी। बिल्कुल, बिल्कुल सही कहा है सर। जिस तरह से आपने बताया कि भारत की जो परिपक्वता है, दूरदर्शिता हम सबको दिखाई दे रही है और पूरा विश्व ये चीजें देख रहा है। तो ऐसे में सर बीते कुछ वर्षों में ऐसे कई मौके आए हैं जब भारत की स्थिति वैश्विक मंचों पर लगातार बढ़ती हुई दिखाई देती है हम सभी को। तो ये कहा जाए कि ये प्रधानमंत्री के नेतृत्व का ही नतीजा है ताकि हमारा जो न्यू INDIA है वो लगातार बढ़ता दिखाई दे रहा है।
बिल्कुल, इसमें कहीं कोई दो राय नहीं। आपने देखा कि चाहे अमेरिका में हो, देखिए सबसे बड़ा बदलाव क्या आया है कि अब हम
हम्म।
सिर्फ आदर्शों में नहीं बात करते रहे हैं, हम लोग प्रायोगिक बात करते हैं।
हाँ। बिल्कुल।
हम जानते हैं कि हमारे जो है अरब मुल्कों के साथ बहुत अच्छे संबंध है, लेकिन हमने उसके चक्कर में इजराइल से हमने रिश्ते खराब नहीं किए।
जी।
हम जानते हैं कि रूस के साथ हमारे परंपरागत रिश्ते हैं, लेकिन उसने हमें अमेरिका के साथ रिश्तों को बढ़ाने में रोका नहीं।
हम्म।
ये जो डायनामिज्म है, जो प्रायोगिकता आज आ गई है, प्रैक्टिकल हो गया है, और अब हम आदर्श की बातें न कर कर राष्ट्रहित की बात करते हैं कि इसमें हमारा, अब आपको याद होगा जयशंकर जी ने जो संदेश दिया कि भाई यूरोप, उन्होंने एक साक्षात्कार में उन्होंने कहा कि यूरोप एक दोपहर को जितना फ्यूल खत्म करता है उतना तो पूरे महीने का भारतवर्ष का जो है इंपोर्ट होता है।
बिल्कुल। जी।
तो रूस के इंपोर्ट को लेकर भी हो, सैंक्शंस के बावजूद भी भारत ने, चाहे वो ईरान का मसला रहा हो या रूस का मसला रहा हो, भारत ने अपने व्यापक राष्ट्रहित को हमेशा ध्यान में रखा। तो इसलिए भारत का जो कद है वो वैश्विक स्तर पर काफी बढ़ गया है कि भारत अपनी बात रखता है। आपने देखा कि विश्व में कई जगह संकट हुए तो भारत ने अपने हवाई जहाज भेजकर इवैक्यूएट करवाए विश्व के कई मुल्कों से अपने नागरिकों को।
हम्म। बिल्कुल।
भारत का पासपोर्ट का सम्मान बढ़ गया है पूरे विश्व में।
जी।
जो है मैंने तो देखा है दूसरे मुल्कों के पड़ोसी मुल्कों के लोगों को शिकायत करते हुए कि उनको कई जगह रोका जाता है, बल्कि भारत का जब पासपोर्ट लेके कोई जाता है तो उसको फ्री एंट्री होती है। वो किस तरीके से यूक्रेन में भी हमने बगैर किसी दिक्कत के दोनों तरफ से बातचीत करें, क्योंकि हमारी बात रूस भी सुनता है, हमारी बात यूक्रेन भी सुनता है।
हम्म। हम्म।
तो ये जो सम्मान और आदर पूरे विश्व में है, यहां तक कि अफगानिस्तान में जो तालिबान है वो भी आज हमसे सहयोग की बात करता है, क्योंकि उनको पता है कि भारत ने कभी रिश्तों को शोषण के आधार पर नहीं रखा।
हम्म।
जैसे चीन है, चीन अगर कहीं भी कोई निवेश भी करता है तो उसके पीछे उसका स्वार्थ होता है।
हम्म।
भारत ने काबुल जैसे जगह में इंदिरा गांधी अस्पताल बनाया, पूरे विश्व को हमेशा देने की बात कही। कोविड के समय में न जाने कितने गरीब मुल्कों को हमने जो है कोविड का वैक्सीनेशन हमने फ्री में उनको दिया भारत ने।
जी। बिल्कुल।
और आपको याद होगा बोल्सोनारो ने ब्राजील के, उन्होंने कहा था कि जिस तरीके से हनुमान जी पहाड़ लेकर जो है संजीवनी बूटी लेकर आए, उसी प्रकार भारत ने जो है हमें कोविड से लड़ने के लिए दवाइयां प्रदान की।
जी। हाँ। बिल्कुल।
तो सुख दुख में भारत हमेशा विश्व के मुल्कों के साथ एक मददगार, एक दोस्त की भूमिका में रही है।
हम्म।
इसलिए पूरे वैश्विक स्तर पर भारत के लिए एक सम्मान है।
बिल्कुल सर, भारत लगातार आगे प्रोग्रेस करता जा रहा है, जी-20 की अध्यक्षता हमें मिल गई, तो क्या हमारी जिम्मेदारी अब और ज्यादा बढ़ गई है कि हम अपनी सोच और सामर्थ्य से, अपनी संस्कृति और समाज की शक्ति से विश्व को और परिचित कराएं?
नहीं, बिल्कुल। देखिए, जी ट्वेंटी से संबंधित कई बैठकें पूरे देश भर में आयोजित किया जाएगा।
हम्म, जी जी।
तो अब इसमें बिजनेस लीडर्स को लेकर है, सिविल सोसाइटी वालों का है, अलग-अलग शहरों में किया जाएगा। यह हमें एक मौका भी है कि हम अपना कला, संस्कृति, साहित्य, हमारा उद्योग, इन सबको शोकेस करें पूरे दुनिया की, क्योंकि इनमें दुनिया के उभरते हुए बहुत ताकतवर मुल्क, 19 मुल्क और एक यूरोपियन यूनियन है इस जी ट्वेंटी में, ग्रुप ऑफ ट्वेंटी में।
जी। हम्म। बिल्कुल। जी।
और इस ग्रुप ऑफ ट्वेंटी के मुल्क यहां से लोग पर्यटन के लिए भारत आएंगे। यहां अगर हमने अपने हॉस्पिटल फैसिलिटी दिखा दिया तो ये जो है हॉस्पिटल के लिए, अपने इलाज कराने के लिए अपने देश से लोगों को भेजेंगे।
बिल्कुल।
हमारे यहाँ का मैन्युफैक्चरिंग को हमने एक्सपोजर दिया तो वो लोग यहां से खरीदारी करेंगे।
हम्म।
हमारे स्टूडेंट्स की काबिलियत देखें तो वो यहां से जो है रिक्रूटमेंट करेंगे। मैं समझता हूं कि पूरे भारत को आज वैश्विक स्तर पर जो बड़े-बड़े मुल्क है, अर्जेंटीना से लेकर जापान से लेकर ब्राजील से लेकर अफ्रीका तक जो मुल्क है, उनके सामने अपनी क्षमता को प्रदर्शित करने का एक सुअवसर हमको मिला है और हमको इस अवसर को गंवाना नहीं चाहिए।
हम्म।
प्रधानमंत्री जी लेके तो आ रहे हैं, बाकी हमारे ऊपर भी यह दायित्व बनता है कि हम इस सुअवसर का पूरा लाभ उठाएं।
जी बिल्कुल, ये आपने बहुत अच्छी बात कही कि हाँ। ये बेहतरीन मौका है, इसे गंवाना हरगिज नहीं चाहिए। सर, जैसे कि अपने यहाँ देखा जाए खासकर मध्य प्रदेश में तो इंदौर और खजुराहो में भी जी-20 की बैठक होगी, तो ऐसे में देखा जाए अगर पर्यटन की दृष्टि से पूरे देश में भी बैठकें आयोजित की जाएंगी तो हमको कितना फायदा मिलने वाला है?
जी, मैं वही बता रहा था कि अब इंदौर है, वो भारत का सबसे स्वच्छ शहर है।
हम्म। हम्म। जी।
तो एक जो छवि भारत के बारे में अक्सर बनाई गई कि वो ये है कि भारत में स्वच्छता नहीं है, कूड़ा करकट है हर जगह, गंदगी है।
हम्म। हाँ।
इंदौर देखने के बाद इन सभी मुल्कों के लोगों के मन में जो ये जो धारणा रही है, ये धारणा मिट जाएगी।
हम्म। हाँ।
इसी प्रकार खजुराहो में आकर वो हमारे परंपरागत जो हमारी संस्कृति है उससे रूबरू होंगे।
बिल्कुल। हम्म।
वरना भारत मतलब अधिकांश पर्यटकों के लिए ताजमहल और दिल्ली का लाल किला, इसके आगे भी एक भारत है, एक प्राचीन भारत है, इसके संस्कार है, इसकी संस्कृति है, इससे भी अवगत कराना बहुत जरूरी है।
जी। बिल्कुल।
और पूरे वैश्विक स्तर पर जब ये लोग आएंगे, यहां रुकेंगे, इसका आनंद लेंगे, तो ये जब वापस जाएंगे तो ये हर जगह पूरे दुनिया में ये समाचार छपेंगे, इसके बारे में प्रोग्राम बनेंगे, तो इससे पर्यटकों का भी रुचि जो है भारत की तरफ बढ़ेगा।
हम्म। बिल्कुल।
बिल्कुल सही कहा आपने कि जो विदेशी पर्यटक हैं उनके लिए तो जो मेन चीजें हैं, अगर वो अभी जो अलग अलग शहरों में आयोजित होंगी बैठकें, उनसे जरूर फायदा हमको मिलने वाला है। सर, खासतौर पर अगर देखा जाए आर्थिक तौर पर हम कितने और ज्यादा मजबूत होने वाले हैं।
नहीं, बिल्कुल इसमें कहीं कोई दो राय नहीं। देखिए, इसका कहीं ना कहीं आर्थिक वैश्विक स्तर पर एक आर्थिक संतुलन बनाए रखना जी ट्वेंटी का उद्देश्यों में है और भारत ने समय समय पर दिखाया है, चाहे वो कोविड प्रकरण हो और अब जो वैश्विक स्तर पर जो चिंता का विषय है वो रूस और यूक्रेन को लेकर है।
हम्म। हम्म।
और भारत ने अपने कूटनीति के आधार पर दोनों मुल्कों के साथ बातचीत भी की है और संबंध भी बना के रखा है। और मुझे विश्वास है कि भारत के नेतृत्व में यूक्रेन और रूस के बीच में जो समस्या है उसका भी कोई ना कोई समाधान निकलेगा और उसके कारण एक बहुत बड़ी, खासकर रूस के जो गैस की सप्लाई है उसको लेकर पूरे विश्व में चिंता है, क्योंकि रूस के पास अपार भंडार है जिसके चलते बहुत सारे मुल्क उस पर निर्भर हैं और जो सैंक्शंस के लगने के वजह से वहां से खरीदना मुश्किल हो जाता है।
जी।
ऐसे में एक रास्ता निकालना बहुत जरूरी है। तो भारत की तरफ वो देख रहे हैं कि इसका क्या रास्ता निकलेगा। पूरे वैश्विक स्तर पर आज क्लाइमेट चेंज, कार्बन एमिशंस को लेकर बहुत चिंता है।
जी।
भारत ने ऐसा टेक्नोलॉजी तैयार किया है, चाहे वो सौर ऊर्जा को लेकर हो, पवन ऊर्जा को लेकर है, जल ऊर्जा को लेकर है, जिसका कहीं ना कहीं जो हमारा जो टारगेट है कि 2030 तक हम 50 प्रतिशत जो हमारा जो एनर्जी के जो आवश्यकताएं हैं, ऊर्जा की आवश्यकताएं, हम गैर पारंपरिक विधाओं से हम लोग उसका जो है प्राप्त करेंगे, यानी कि पवन ऊर्जा हुआ ये।
हम्म। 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 हम्म।
भारत ने इंटरनेशनल सोलर अलायंस बनाया और भारत उसका नेतृत्व प्रदान कर रहा है।
जी।
तो इससे भी 2070 तक हमारा जीरो, नेट जीरो का हमारा टारगेट है और हम चाहते हैं कि ये टारगेट हम लोग पूरा करें।
जी।
देखिए, एक असंतुलन जो हुआ है कि वो कहते हैं ना, गुनाह किसी और ने किया, सजा किसी और को मिल रही है।
हम्म। बिल्कुल।
ये कार्बन एमिशंस के साथ भी यही हुआ है।
हम्म।
औद्योगिकरण पश्चिम का हुआ, जिसके कारण ग्लोबल वार्मिंग हुआ और ग्लोबल वार्मिंग के चलते क्लाइमेट चेंज हुआ, लेकिन उसका जो उसकी जो कीमत जो है वो चुका रहे हैं विकासशील मुल्क, विकसित मुल्क द्वारा जो हो रहे हैं।
हम्म। जी।
विकासशील मुल्क जो है उनके यहाँ जो है पानी का स्तर बढ़ रहा है, जो छोटे छोटे द्वीप है उनके जो है पानी का स्तर बढ़ रहा है, उनको नुकसान हो रहा है, वहां सैलाब है, बाढ़ है, बहुत सारे परिवर्तन आ रहे हैं, लेकिन उसका खर्चा कौन उठाएगा?
हाँ। हम्म।
इसको कंट्रोल करने का आज वातानुकूलित जीवन है पश्चिम में, पूरा एयर कंडीशनर या तो सेंट्रलाइज्ड हीटिंग, इन सबसे जो है आपका ग्लोबल एमिशंस जो है वो बढ़ रहे हैं।
जी जी। हम्म। जी। जी।
लेकिन हमें बताया जा रहा है कि हम कटौती करें।
बिल्कुल। जी।
हमारा आज भी पारंपरिक ऊर्जा पर जो विकासशील मुल्क है उनको कोयले का इस्तेमाल करना पड़ रहा है, लेकिन वो हमसे उम्मीद कर रहे हैं।
जी जी।
तो भारत को ये संतुलन बना के रखने में भारत की बहुत बड़ी भूमिका होगी, जहां भारत अपने प्रयोगों के माध्यम से और विश्व को ये अपने नेतृत्व के आधार पर ये विश्व को ये खासकर पश्चिम के मुल्कों को ये समझा पाएगी कि ये जो कार्बन एमिशंस हैं इसका जो मध्यम रास्ता आपको निकालना पड़ेगा।
हम्म।
सारा बोझा जो है आप विकासशील मुल्कों पर नहीं डाल सकेंगे।
जी जी। जी।
तो इसलिए भी विकासशील मुल्कों को भारत की तरफ बड़े उम्मीद के साथ देख रहे हैं।
बिल्कुल सर, आपने इस बहुत ही महत्वपूर्ण पहलू पर प्रकाश डाला है।
जी।
उम्मीद है कि हमारे श्रोता भी इस चीज को बहुत समझेंगे, वरना अक्सर देखा जाता है डिस्कशंस आते हैं तो हम अपने आप को ही दोषी मानने लगते हैं कि जितना भी आ, सब असंतुलित हो रहा है उसकी जिम्मेदारी हमारे पर ही है।
जी। जी। जी जी बिल्कुल।
आ, सर, प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने अपने कार्यक्रम मन की बात में भी उन्होंने कहा था कि इस अवसर को हमको बिल्कुल छोड़ना नहीं है, इसको भुनाना है। वैश्विक भलाई बात की जाए और विश्व कल्याण पर उनका फोकस है।
नहीं देखिए, ये माननीय प्रधानमंत्री जी जो है वो भारत की परंपरा को लेकर ही आगे बढ़ रहे हैं।
हम्म।
हमारे यहां वसुधैव कुटुंबकम,
जी।
इंटरनेट के युग में भी पश्चिम ने सिर्फ ग्लोबल विलेज की बात कही, यानी कि पूरा विश्व एक गांव है।
जी। हाँ।
हमने सदियों पहले हमारे ऋषि मुनियों ने कह दिया कि पूरा विश्व एक परिवार है। विश्व ही नहीं, वसुधा यानी कि भूमि, जिसमें आपके वनस्पति भी हैं, आपके जीव भी हैं, जीव जंतु भी हैं, ये सब एक ही वसुधा के परिवार के अंग हैं।
हम्म। हम्म। जी। जी।
क्या इससे बड़ा मजबूत संदेश क्या ग्लोबल वार्मिंग के लिए हो सकता है कि उनका भी ख्याल रखना है, क्योंकि वो भी हमारे परिवार का हिस्सा है।
बिल्कुल। जी।
तो इसलिए भारत का जो नेतृत्व है वो हमारा जो सनातनी परंपरा जो चलती आ रही है उसी के आधार पर है, जो प्रधानमंत्री जी जिसको लेकर चल रहे हैं कि पूरे विश्व को एक परिवार की तरह देखना, उसके दर्द को अपना दर्द समझना, अपने पास जो संसाधन है उसको हमने कुछ अपने पास रखा।
हम्म। हम्म।
कोविड का क्या था पूरा वैक्सीनेशन में, कई लोगों ने शिकायत भी की कि भाई भारत जो है विदेशी मुल्कों में भेज रहा है।
जी।
भारत ने अपने लोगों का भी ख्याल रखा, पूरा फ्री वैक्सीनेशन हमने करवाया, लेकिन साथ ही साथ हमने वैश्विक स्तर पर भी जो है, जो जरूरतमंद मुल्क हैं उनके लिए भी हमने भिजवाया कि हमारा अकेले पूरे दुनिया में कोविड हो जाए और हम अकेले बच जाएँगे, इससे बड़ी गलतफहमी हमको नहीं होनी चाहिए।
जी। हम्म। जी। जी, जी।
तो पूरे विश्व को भी बचा के चलना है, हमें भी बचाना है। तो इस साधु इतना दी, वो प्रभु इतना दीजिए, जामे कुटुंब समाए, मैं भी भूखा ना रहूँ, न साधु भूखा जाए।
जी। जी। जी।
जी जी जी।
बहुत ही सुंदर बात आपने कही है सर। अ, सर अभी और कौन-कौन से दृष्टिकोण हैं जिन पर प्रकाश डालना चाहिए?
देखिए, मैं समझता हूँ कि जी-20 एक अवसर है भारत को अपने काबिलियत, अपनी क्षमता, इसको पूरे विश्व के सामने प्रदर्शित करने का। अभी हम लोगों ने हाल ही में मैं भी एक जी-20 से संबंधित बैठक में मैंने भाग लिया, जो भारत के जितने विश्वविद्यालय हैं उसमें तकरीबन 150 विश्वविद्यालयों को, जिसमें माखनलाल चतुर्वेदी भी एक है, उनका चयनित किया गया है, चिन्हित किया गया है।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
हम लोग कार्यक्रम आयोजित कर रहे हैं और भारत की शिक्षा पद्धति को लेकर, भारत में जो इसी प्रकार भारत की मीडिया को लेकर हम लोग क्या बात कर सकते हैं।
जी। जी। हम्म।
मैं समझता हूँ कि ये एक अवसर है न सिर्फ विश्व के सामने अपने बात को रखने का, बल्कि इस बहाने हम अपने आप को भी, अपने शक्ति को भी पहचाने कि आज जब पूरा विश्व हमारी तरफ देख रहा है तो क्या हमको उसके लायक नहीं बननी चाहिए क्या?
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
तो जब अलग-अलग शहरों में हो रहा है तो हम अपने शहरों को कैसे, आज पुणे की ऐसे सफाई हो रही है कि पूछिए मत,
हम्म। बिल्कुल।
लेकिन ये सिर्फ सरकारी तंत्र तक सीमित नहीं होना चाहिए।
नहीं होना चाहिए। जी, सबसे जरूरी बात।
कि मैं समझता हूँ कि जो आम नागरिक है उसको भी जी-20 के इस महत्व के साथ जुड़ना चाहिए कि जी-20 के जो प्रतिनिधि जब आते हैं मेरे शहर में तो वो सिर्फ सरकार का काम नहीं है।
हम्म। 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 बिल्कुल।
मुझे दिखाना है कि मैं वाकई काबिल हूँ, इसलिए नहीं कि प्रधानमंत्री जी मोदी जी का जो है नेतृत्व के कारण या जो उनके जो विदेश मंत्रालय उसके कूटनीति के कारण ही हमको मिला है। वाकई भारत अर्हता रखती है विश्व को नेतृत्व प्रदान करने की, विश्व को वो मध्यम मार्ग दिखाने की, जिसका भगवान बुद्ध ने बहुत कई सदियों पहले जिक्र किया था कि एक मध्यम मार्ग जहाँ एक तरफ पूरा हिंसा आक्रामकता है और दूसरी और शोषण है, दूसरी तरफ गुर्बत है, जहालत है, उन सबके बीच में से एक रास्ता हमें निकालना है और वो रास्ता भारत के पास है।
बिल्कुल। हम्म। हम्म।
इसलिए पूरा विश्व आज इसको इसलिए कहते हैं कि ये जो 21वीं शताब्दी है, हम कहते हैं कि ये भारत की शताब्दी है। ये, ये भारत की शताब्दी इसलिए है, वो अब स्पष्ट दिखाई दे रहा है कि क्यों 21वीं शताब्दी भारत की शताब्दी है, क्योंकि भारत को ही वो नेतृत्व अपने किसी हथियार के दम पर नहीं, अपने किसी बम और तोप के दम पर नहीं, किसी पर आक्रमण करके नहीं, बल्कि अपने नैतिक
बिल्कुल। जी। हम्म। नहीं। हम्म।
पूरे समाज को परोपकारी उस भावना के साथ विश्व को देने का, ये विश्व गुरु रह चुका है। नालंदा, तक्षशिला, विक्रमशिला जैसे संस्थाएँ यहाँ स्थापित हुई, पूरे विश्व से लोग ज्ञान यहाँ लेने के लिए, प्राप्त करने के लिए आते रहे हैं।
हम्म। प्राप्त करने के लिए आए।
हम विश्व को हमने दिया ही है, हमने कभी विश्व में कभी आक्रमण नहीं किया है।
जी।
ये सदियों से हमारा इतिहास है।
हम्म।
तो भारत का जो नेतृत्व होगा वो किसी आक्रामकता के वजह से नहीं होगा। भारत का नेतृत्व किसी सैन्य बल के आधार पर नहीं होगा।
हम्म।
वो हम अपनी रक्षा करेंगे, है ना, वो कर भी रहे हैं।
हम्म। जी। हाँ।
हमारे सुरक्षाकर्मी जो है वो उसके, हाँ, वो लोग जो है पूरी तरह सक्षम है उसके लिए।
डटे हुए हैं सरहदों पर। हम्म।
लेकिन हमारा जो नेतृत्व की पहचान, उसी परिपक्वता, विश्व को एक मार्ग दिखाने का, जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स की हम बात कर रहे हैं, एसडीजीज, तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट, ये विकास भी हो, लेकिन विकास के साथ साथ वो संतुलित विकास हो, जहाँ पर्यावरण का भी ध्यान रखा जाएगा, जंगल और जानवर का भी ध्यान रखा जाएगा, गरीब का भी ध्यान रखा जाएगा, उसके भविष्य का भी ध्यान रखा जाएगा, ताकि ये जो विकास है ये दूरगामी हो, ये बहुत ही कम समय तक सीमित न हो, इसको हम सस्टेन कर पाएँ।
हम्म। हम्म। जी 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 जी। हम्म। हम्म। जी। हम्म। जी।
लेकिन ऐसा नहीं कि प्रकृति का इतना शोषण हो, दोहन हो कि प्रकृति खत्म हो जाए, प्राकृतिक संसाधन हमारे खत्म हो जाए। नहीं, उनका भी संवर्धन साथ में करना है। ये सब करते हुए पूरे विश्व को एक मार्गदर्शन हमको करना है।
बिल्कुल सर, बहुत अच्छी बात आपने कही है। साथ ही एक नागरिक के तौर पर हम अपना कितना योगदान दे सकते हैं, ये भी बहुत जरूरी है।
बिल्कुल।
तो जी ट्वेंटी की जो हमारी थीम है, एक धरती एक परिवार एक भविष्य, वो हमारी वसुधैव कुटुंबकम की प्रतिबद्धता को तो सर दर्शाता ही है।
जी,
बीते कुछ सालों में इस तरह से लगातार वैश्विक मंचों पर हमारा देश भारत बेहतर करता चला आ रहा है और 130 करोड़ भारतीयों की शक्ति और सामर्थ्य के साथ निरंतर नए कीर्तिमान स्थापित कर रहा है। सर, आप स्टूडियो में आए, बहुत महत्वपूर्ण जानकारी हमसे साझा की, हमारे श्रोताओं को अवेयर किया, बहुत बहुत शुक्रिया आपका।
बहुत बहुत धन्यवाद।
और इसी के साथ कार्यक्रम सुर्खियों में फिलहाल इतना ही। अगले सप्ताह फिर होगी आपसे मुलाकात इसी दिन इसी समय पर। तब तक के लिए नमस्कार।
सुर्खियों में।